पुल्वामा में हुए आतंकी हमले के प्रती लोगों का आक्रोश बढ़ता जा रहा है संगठोन ने केंडल मार्च निकालते हुए पुतले फूंके और प्रदर्शन की हमले में अमर्च शहीदों को शध्ध्धंजली दि गई उन्होंने सरकार से आतंकी और पाकिस्तान को मुहतोड जवाब देने की मांगी है स्वतिंतरता सैनानी भवन में एक शध्ध्धंजली सभा कायोजन किया गया सभी ने दो मिनट का मौन रख कर अमर शहीदों की आत्मा की शांती के लिए प्रार्थना की सभी ने मांग करते हुए सरकार से कहा है कि आतंकियों और पाकिस्तान को महुत और जवाब दिया जाए आज सुदेशी जागरब मंच मुरादबा लिकाई की ओर से पुलमावा में जो आतंकी हमला हुआ और उसमें हमारे जवान भारी मात्रा में शहीद हुए उन जवानों को शर्दांजली देने के लिए आज सर्व धर्म शर्दांजली सबागा आयोजनिया पर गुआ है जिसमें सर्व समाज के लोग सब धर्मों के लोग आज यहां इकत्र हुए है और अपने शर्दा सुमन उन जवानों के प्रति और उन जवानों के परिवारों के प्रति सांतोना दे रहे हैं और सरकार से मांग कर रहे हैं कि बहुत हो गया अब भारत की जंता बरदास्त नहीं करने वाली अब इसका कुछला कुछी साही हल निकलना चाहिए पाकिस्तान को तो करारा जवाब देना ही है इसमें कोई दोराएं नहीं है लेकिन इसके साथ साथ अपने देश के अंदर बैठे वे जो गद्दार हैं जिनों ने यहां पर हर दम अलगाओ वाद को बढ़ावा दिया आज मानवादिकार के नाम पर जिनों ने यहां पर उन लोगों को बचाने का प्रयास करा उन लोगों के खिलाब की सरकार को कठिन से कठिन जो भी सक्से सक्स जो एक्शन हो सकता है उनके खिलाब करना चाहिए क्योंकि यह देश तभी सुरक्षित रहेगा जब यहां से कठारों को भी सरकार खतम करें यह देश जब भी हारा है जब भी पराजे इस देश ने सेहन करी है जैचंदों के कारण करी है अपने बीच में छुपेवे जितने भी कठार है उनको भी बाहर करो उनको भी जब सेन दो और ऐसी सजाद हो कि आने वारी पीड़ी उसको याद रखे आज ये शोकसभा यहां पर आयुजित हो रही है और सब लोग भारी मन जिस तरहीं ये घटना हुई उसके बाद में जो आज कारेकरम हुआ है क्या कहने है ये घटना वास्तों में दुखा है और इस घहत का पृतिघहात अवश्य होना चाहिए कब तक हम पाकिस्तान परस्त लोगों के ये हरकतें सहते रहेंगे उसने हमें धर्मों में बाटने का प्रयास किया है उसने हमें जातियों में बाटने का प्रयास किया है उसने हमारी सेना पर हमला किया है इसे चुपा हमला नहीं ये खुला हमला है इसका जरूर पृतिकार होना चाहिए हम चाहते हैं कि शीकर ही इसका बदला हो पुरा देश इस वक्त सरकार की उड़ देख रहा है और हिर्दय में आक्रोश लिए ये चाहता है कि बदला होना चाहिए उसी उप्रक्ष में आज हम यहां पर शुद्धानली अप्पित करने हैं शुद्धेशी जागनमंच के संगठन एवं अन्य संगठन सभी मिलकर के यहां पर शुद्धानली देंगे